हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे traffic signs और उनके कुछ symbols. दोस्तों, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि आखिर में traffic signs क्या होते हैं और कौन-कौन से symbols होते हैं जिनसे कि हम traffic signs को बता सकते हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपके सामने डेफिनेशन लिख कर लाया हूँ। इस वीडियो के अंदर आपको डेफिनेशन साथ में कुछ फोटोज़ भी मैं दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपके सारे डाउट्स जो भी साइन और सिंबल से रिलेटेड है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे traffic signs and symbols are the means of communication that lets the road user remains aware of basic traffic laws along with the giving warning and information about location and nearby amenities. दोस्तों traffic signs और जो symbols होते हैं वो हमारे एक मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं, मतलब एक जरिया होता है कम्युनिकेशन का, जो कि जो रोड यूज़र है, जैसे कि मान लो हम लोग रोड को यूज़ कर रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, रोड यूज़र। जो रोड यूज़र है वो बेसिक ट्रैफिक लॉस है, ठीक है, क्या बोले, जो बेसिक कुछ ट्रैफिक लॉस है, साथ में ये इनके बारे में उसको जानकारी प्रोवाइड हो सके, साथ में उनको वार्निंग्स दे सके या फिर किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशंस देना है तो वो दे सके। ठीक है, इंफॉर्मेशन कैसे हो सकती है दोस्तों, लोकेशंस की हो सकती है या फिर नियर बाय एमिनिटीज़ हो गया, जैसे कि किसी पॉइंट के या किसी चौराहे के पास कोई होटल से उसकी जानकारी देना, हॉस्पिटल्स की जानकारी देना, और भी कुछ सारी जो नियर बाय ऑब्जेक्ट्स है या फिर कोई बड़े से कोई मॉन्यूमेंट्स है उनके बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए traffic signs का और traffic symbols का यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा कि traffic signs क्या होते हैं। traffic signs हमारे मीन्स ऑफ कम्युनिकेशंस होते हैं, जो कि आप लोगों ने हाईवे वगैरह पे देखे होंगे। बहुत सी जगह पोस्ट लगे रहते हैं कि मान लो आप अ, कोटा से भोपाल जा रहे हैं तो आपके बीच में जब आप मूव कर रहे हैं तो आपको एक साइन पोस्ट देखने को मिलेगा जिस पे लिखा होगा कि भोपाल 90 किलोमीटर दूर और बचा है, या फिर लिखा होगा बीच में कोई और शहर आ रहा है उसके बारे में भी आपको जानकारी दी गई होगी। ठीक है, तो दोस्तों ये सारे हमारे traffic signs और symbols की जानकारी हो गई। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ। सो फ्रेंड्स, आप जानते हैं अनअकैडमी पर हर संडे कॉम्बैट ऑर्गेनाइज होता है। इस संडे भी that is sixth of March को कॉम्बैट है। इस कॉम्बैट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये कॉम्बैट हर एक ब्रांच के लिए है, civil, mechanical, double E, E C E, C S and I T. दोस्तों यहाँ पर कॉम्बैट के अंदर आपको 20 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और 60 मिनट्स आपके पास होते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना होता है। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पर आपकी लाइव रैंकिंग आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आप इस कॉम्बैट को अटेम्प्ट करने के बाद अप टू 100% स्कॉलरशिप गेन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको अप टू 4 करोड़ की स्कॉलरशिप देखने को मिल रही है। इसमें अगर आप इस रैंक के अंदर आते हैं दोस्तों तो आपको इतने परसेंट स्कॉलरशिप दी जाएगी, जो कि आप आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी रैंक 1 टू 3 आती है तो आपको 100% स्कॉलरशिप दी जाएगी किसी भी प्लस या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए। फिर दोस्तों अगर आपकी रैंक 4 टू 10 आती है तो यहाँ पर आपको 75% स्कॉलरशिप देखने को मिलेगी। ऐसे ही आप बाकी की भी देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो स्कॉलरशिप है वो 4 करोड़ तक दी जा रही है। यहाँ पर आप लाइव टेस्ट की रैंकिंग देख सकते हैं। साथ में यहाँ पर बेस्ट एंड इफेक्टिव प्रिपरेशन आप कर सकते हैं GATE 23 के लिए। साथ में डिटेल्ड सॉल्यूशन आपको देखने को मिलता है। ईच जैसे ही कॉम्बैट खत्म होता है उसके बाद में जो टॉप एडुकेटर है अनअकैडमी का, उनके द्वारा आपको डिटेल्ड सॉल्यूशन देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों टॉप रैंकर्स को यहाँ पर 100% स्कॉलरशिप दी ही जा रही है, जो मैं आपको बता चुका हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन है टॉप एडुकेटर द्वारा बनाए जाते हैं, जो कि बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप इन क्वेश्चन को कर पा रहे हैं मतलब आपकी प्रिपरेशन लेवल बहुत अच्छी तरीके से हो चुकी है। सो, इसमें एनालाइज करें और एंट्री करने के लिए मेरा कोड यूज़ कीजिएगा Mohan Dangi 10, जिससे कि आपको इंस्टेंट एंट्री मिल जाए। और दोस्तों अगर आप कोई भी प्लस या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो जल्दी कीजिए, क्योंकि अभी 2 मार्च को कुछ नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं, उसमें आप एनरोल कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट आउट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब बात करते हैं हम लोग जो traffic signs होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। तो types of traffic signs are, हम बात करते हैं जो traffic signs है उसके कितने कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो दोस्तों इसको जनरली हमने 3 बेसिक कैटेगरीज के अंदर क्लासीफाई किया गया है। अब ये कैटेगरीज कौन-कौन सी हो सकती है दोस्तों? Traffic signs की 3 कैटेगरीज हमको देखने को मिलेगी। एक हमारे पास है मैंडेटरी, दूसरी हमारे पास क्वेश्चनरी एंड तीसरी होती है इंफॉर्मेटरी। दोस्तों सारे के सारे जो traffic signs है वो इन 3 मेजर कैटेगरी में सम हो जाते हैं। मतलब कि या तो वो जो साइंस है मैंडेटरी हो सकता है, क्वेश्चनरी हो सकता है एंड इंफॉर्मेटरी हो सकता है। ठीक है, अब बात करेंगे वन बाय वन करके सबके बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं मैंडेटरी साइंस की। ठीक है, कि आखिर में मैंडेटरी साइंस क्या होते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंडेटरी, मैंडेटरी साइन का नाम ही आपको बता रहा है कि ऐसे साइंस जो कि क्या बोलते हैं जरूरी है। ठीक है, मतलब कि कंपलसरी है कि इन साइंस को आपको फॉलो ही करना होगा। अगर, अगर आप इनको फॉलो नहीं करते, जैसे बोलते हैं कि स्कूल के अंदर आपने देखा होगा कुछ मैंडेटरी रूल्स होते हैं, जैसे कि ड्रेस कोड। अगर आप ड्रेस कोड फॉलो नहीं करते हैं तो आपके ऊपर फाइन लग सकता है या आपको क्लास में एंट्री करने से रोका जा सकता है। तो फाइन के यहाँ पर फाइन आपको देना पड़ता है। ऐसे ही यहाँ पर जो कुछ मैंडेटरी साइंस होते हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, इसके अंदर क्या लिखा गया है कि as you understand from the name, ठीक है, as you understand from the name these are the road signs that needs to be followed compulsorily. किसी भी कंडीशन के अंदर आपको इन रूल्स को फॉलो करना ही पड़ेगा।
अगर आप इन रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे तो यहाँ पर आपको चालान इशू कर दिया जाता है, किसके द्वारा? ट्रैफिक कॉप्स के द्वारा। ठीक, अगर ध्यान दीजिएगा ये जो साइंस है that is mandatory signs, इसका यूज़ क्यों कर सकते हैं दोस्तों? इसका यूज़ कर सकते हैं, this signs are used to make sure that free movement of traffic isn't hampered. मतलब कि इन साइन का यूज़ हम इसलिए करते हैं जिससे कि जो फ्री मूवमेंट है ट्रैफिक का वो हैम्पर्ड ना हो, उसके अंदर कोई भी रुकावट ना आए, कोई भी नुकसान हमको ना देखने को मिले, इसलिए इन साइन का यूज़ करते हैं जिससे कि जो रोड यूज़र है उसको पता चल जाए कि ये रूल्स मैंडेटरी है, इसको फॉलो करना ज़रूरी है, अदरवाइज कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है। ठीक है, साथ में दोस्तों जो हमारे मैंडेटरी साइंस होते हैं इनकी वजह से जो रोड यूज़र होता है उसको कुछ बेसिक स्पेसिफिक जो लॉस होते हैं उनके बारे में पता चल जाए। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन-कौन से लॉस, स्पेसिफिक लॉस, जैसे कि हमारे हो सकते हैं स्पीड, ठीक है, speed limits हो गया, फिर नो parking zones हो गया। तो ये कुछ सारे मैंडेटरी हमारे साइंस हो सकते हैं। आप मैंडेटरी साइंस के फोटोस आपके सामने दिए गए हैं, जैसे कि स्टॉप हो गया, गिव अवे हो गया, स्ट्रेट प्रोहिबिटरी हो गया, या नो एंट्री हो गया, पेडेस्ट्रियन प्रोहिबिटेड हो गया, हॉर्न प्रोहिबिटेड। तो ये जो सारे आपके सामने अभी मैं जो साइंस दिखा रहा हूँ ये सारे साइंस हमारे किसके अंदर आते हैं दोस्तों? ये आते हैं मैंडेटरी के अंदर। इनकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सो आप निश्चिंत रहिए। अब अगर बात करें, ये सारे आप देख सकते हैं कौन-कौन से साइंस हमारे मैंडेटरी के अंदर हैं। दोस्तों सेकेंड टाइप के साइन की अगर बात करें तो उसको हम लोग बोलेंगे क्वेश्चनरी साइंस। अब जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चनरी का मतलब क्या है ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो क्वेश्चनरी मतलब कोई आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है किसके अबाउट। मान लो बोलते हैं ना कि किसी काम को अगर आप कर रहे हैं, किसी ने आपको बोला कि ऐसा है, तो वो एक प्रकार का क्या बोला उसने, बोला कि आप इस, जैसे कि आपने देखा होगा कहीं पर लिखा होता है क्वेश्चन, जैसे पोल हो गया, इलेक्ट्रिक पोल हो गया, तो उसके ऊपर लिखा होता है, ठीक है, मतलब खतरा, डेंजर, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चनरी साइंस जो होते हैं ये हमको क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं पोटेंशियल डेंजर के बारे में या डेंजर के बारे में हमको बताता है, ठीक है, या फिर safety hazards on the road. तो ध्यान दीजिएगा क्वेश्चनरी साइंस हो गए, ये हमको हजार्ड के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, सिंपल से लैंग्वेज में कहें तो, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, this signs are in a way that to caution the driver to take the necessary steps. ये जो साइंस होते हैं हमारे ड्राइवर को बता रहे हैं, this signs को यूज़ किया जाता है ड्राइवर को बताने के लिए कि वो कुछ नेसेसरी स्टेप्स ले जिससे कि जो कोई सिचुएशन आगे होने वाली है उसके लिए ये क्या हो जाए, पहले से ही प्रिपेयर हो जाए। I hope यहाँ तक जानकारी आपको क्लियर हो गई होगी।
ठीक है दोस्तों, यहाँ पर कुछ क्वेश्चनरी साइंस आपके लिए मैं यहाँ पर लाया हूँ। इस फोटो में आप देख सकते हैं जैसे right curve, right left hand curve, right hair pin bend, ये सारे आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ सारे हमारे क्वेश्चनरी साइंस हो गए जो कि आपको पता होना चाहिए। और क्वेश्चनरी साइंस का क्या मतलब हुआ दोस्तों, क्वेश्चनरी साइंस जो भी रोड यूज़र है उसको पता होना चाहिए, जिससे कि कोई भी हजार्डस सिचुएशन को वो वहाँ से रिमूव कर सके। ठीक है दोस्तों, लास्ट जो इंफॉर्मेटरी साइंस है इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी तक हमने दो टाइप के साइंस देखे, एक हमारे पास है मैंडेटरी साइंस जिसको फॉलो करना ज़रूरी है, अगर उसको फॉलो नहीं करेंगे तो चालान कट सकता है। फिर बात करी हमने क्वेश्चनरी साइन की जो कि हमें डेंजर के बारे में बताता है। तीसरा जो साइन है दोस्तों इंफॉर्मेटरी साइन, जैसे कि नाम देख सकते हैं आप, इंफॉर्मेटरी मतलब कि कोई ऐसे साइन जो कि हमको किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, उन साइन को हम बोल देंगे क्या, इंफॉर्मेटरी साइन। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन किस किस टाइप की हो सकती है दोस्तों। इंफॉर्मेशन हमारी हो सकती है डिस्टेंस के बारे में, ठीक है, फ्यूल स्टेशन हो सकता है, या फिर नियर बाय मेडिकल सेंटर के बारे में बता सकता है, या पब्लिक कन्वीनियंस के बारे में आपको बता सकता है। तो दोस्तों ये सारे इंफॉर्मेटरी साइंस हो गए जो कि किसी भी डिस्टेंस के बारे में बता रहे हैं, फ्यूल स्टेशंस के बारे में बता रहे हैं, होटल्स के बारे में बता रहा है, या फिर मेडिकल सेंटर्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, पब्लिक कन्वीनियंस के लिए जो भी हमें रोड के अंदर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं वो सारे इंफॉर्मेटरी साइन के अंदर आ जाते हैं, जैसे कि आप इस फिगर के अंदर देख सकते हैं। Public telephone, petrol pump, hospitals, first aid post, ये सारे के सारे हमारे किसके अंदर आ गए, इंफॉर्मेटरी साइन के अंदर आ गए। सो दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको तीन टाइप के, सबसे पहले हमने बात करी थी traffic signs और symbols क्या होते हैं, देन उसके बाद में हमने बात करी थी कि जो traffic signs है वो तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से तीन टाइप दोस्तों, mandatory, cautionary and informatory. Mandatory के अंदर मैं आपको बताया कि आपको मस्ट है कि मैंडेटरी साइंस की जो कंडीशन है वो फॉलो करनी होती है, अदरवाइज आपके यहाँ पर चालान इश्यू हो जाता है और आपको पेनल्टी पे करना होता है। ठीक है, फिर उसके मैं कुछ फोटोस आपको दिखाया हूँ कि कौन कौन से हमारे मैंडेटरी साइंस होते हैं जो कि आप इस फिगर के अंदर देख सकते हैं। देन फिर हमने बात करी दोस्तों क्वेश्चनरी साइंस की। क्वेश्चनरी साइंस जो कि डेंजर के बारे में या फिर हजार्डस चीज़ के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ये भी मैंने आप फिर आपको फोटो दिखाया कि कौन कौन से हमारे हजार्डस या फिर क्वेश्चनरी साइंस होते हैं जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ। देन लास्ट में हमने बात करी थी इन्फॉर्मेटरी साइंस की कि इन्फॉर्मेटरी साइंस क्या होते हैं, और फिर हमने बात करी कौन कौन से होते हैं। देन इसके फोटोज़ की भी हमने बात करी थी ये किस तरह से लगा होते हैं रोड पर। दोस्तों इन्हीं चीज़ को हम लोग रोड मार्किंग्स भी कह देते हैं या फिर साइंस भी बोल देते हैं। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो यहाँ पर आपके अगर सारे डाउट्स क्लियर हुए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.